हेलो प्रिय विद्यार्थियों, तो आपका बहुत बहुत स्वागत है etoosindia के इस प्लेटफॉर्म पे। आज का जो वीडियो है वो स्पेशली हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए है, और वो भी किसके लिए, ट्वेल्थ क्लास के बच्चों के लिए। ट्वेल्थ क्लास के जो बच्चे हैं जो अब ट्वेल्थ में जाने वाले हैं, ठीक है, ट्वेल्थ क्लास में आने वाले हैं, उनके लिए है, और स्पेशली हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए है, ठीक है। बेसिकली यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि हम लोगों ने एक स्पेशल कोर्स डिज़ाइन किया है हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए, jee mains और एडवांस के लिए, जो 2021 में यानी कि 2021 में होने वाला है, मतलब अभी नेक्स्ट ईयर में जो होने वाला है, ईयर लॉन्ग कोर्स के नाम से स्टार्ट करने वाले हैं हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए, ठीक है। <clears throat> मैं अपने बारे में बताऊं, मेरा नाम Yogesh Jain है, ठीक है, और मैं etoosindia में पढ़ाने से पहले वाइब्रेंट एकेडमी कोटा और एक्स्ट्रा मार्क्स जयपुर में पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। और मैंने वहाँ पर हिंदी माध्यम के बच्चों को भी पढ़ाया और इंग्लिश माध्यम के बच्चों को भी पढ़ाया। और हिंदी माध्यम के बच्चों को पढ़ाते वक्त मुझे इस बात का पता चला कि वहाँ पर उनको काफ़ी सारी चुनौतियों का सामना करना पड़ता था बेटा। काफ़ी सारी चुनौतियों में मैं ये कहना चाहता हूँ, जैसे कई तरह की जो टेक्स्ट बुक्स होती हैं, जैसे एनसीईआरटी की बात करूँ तो एनसीईआरटी तो हिंदी में अवेलेबल हो जाती है, एनसीईआरटी तो हिंदी में आसानी से मिल जाती है, लेकिन बहुत सारी किताबें ऐसी होती है जो jee mains और एडवांस के लिए बनाई गई है, लेकिन इंग्लिश माध्यम के बच्चों के लिए यानी कि इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए तो बनाई गई है, लेकिन हिंदी माध्यम के बच्चों को वो अवेलेबल नहीं हो पाती है। तो स्पेशली हमने ये कोर्स इसलिए डिज़ाइन किया है आप लोगों के लिए कि आपको अब उन चुनौतियों को फेस नहीं करना पड़ेगा, आपको उन चुनौतियों का सामना नहीं करना पड़ेगा, आपको उन किताबों के बारे में नहीं सोचना पड़ेगा, उन शीट्स के बारे में, उन मॉड्यूल्स के बारे में सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम सारा का सारा कंटेंट, एक स्पेसिफिक कंटेंट बिल्कुल सीरीज़ में चलाते हुए आपको इसी कोर्स में पढ़ा देंगे। बात समझ में आ रही है आप लोगों को? तो हमारा मेन मोटो क्या है, हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए है, जो बच्चे फेस कर रहे थे कि हमें कंटेंट नहीं मिल पाता हिंदी में, हमें हिंदी में चीज़ों को समझाने वाला नहीं मिल पाता, अब आपको उस चीज़ों की सोचने की ज़रूरत नहीं है। बढ़िया एक्सपर्ट फैकल्टीज़ जो हिंदी माध्यम में आपको ट्वेल्थ क्लास में प्रिपरेशन कराने वाली है ईयर लॉन्ग कोर्स के माध्यम से, ठीक है। etoosindia लेके आया है, etoosindia ने पहल करी है इस चीज़ के लिए, आप लोगों को अब टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बात समझ में आती है आप लोगों को? अब देखो, इस कोर्स में हमारा मोटो क्या है, हिंदी माध्यम के लिए बनाया है, ठीक है। हिंदी माध्यम हमारा मोटो क्या, हम लोगों से अलग कैसे है, वो मुद्दे वाली बात है। तो देखो, मैं कार्बनिक रसायन पढ़ाता हूँ, ठीक है, सबसे ज़्यादा तो मैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ाता हूँ, ये बता दूँ मैं आपको। तो jee mains और एडवांस के लिए बात चल रही है। हम लोगों ने प्रत्येक लेक्चर को इस तरीके से डिवाइड किया है, इस तरह से भाग किया है कि अगर मैं किसी लेक्चर की बात करूँ, कोई लेक्चर है तो उसको हमने दो भागों में बांट दिया बेटा। दो भाग कौन से हैं, एक 40 मिनट का होने वाला है और 20 मिनट का, मतलब प्रत्येक लेक्चर हमारा एक घंटे का होने वाला है। एक घंटे के लेक्चर में 40 मिनट तो हम लोग क्या करवाएंगे बेटा, आपको थ्योरी, थ्योरी के साथ साथ उदाहरण करवाएंगे और उसी से थ्योरी, उसी थ्योरी से रिलेटेड 20 मिनट तक हम आपको उससे रिलेटेड क्वेश्चंस करवाएंगे। अब इस 20 मिनट में जो आपको क्वेश्चंस मिलने वाले हैं, आपको उसको कैसे ट्राई करना है, जैसे ही मैं क्वेश्चन नंबर 1 बोलूँगा आपको पोस्ट कर लेना है, खुद से ट्राई करना है कि ईमानदार बच्चे की तरह, एक अच्छे बच्चे की तरह। भाई आपकी ईमानदारी आपके हाथ में, सीधी सी बात है। 40 मिनट में हम आपको, 40 मिनट में हम आपको थ्योरी प्लस इलस्ट्रेशन कराएंगे और उसी थ्योरी और इलस्ट्रेशन से रिलेटेड 20 मिनट में हम आपको क्वेश्चन कराएंगे। प्रत्येक लेक्चर एक घंटा या एक घंटा 10 मिनट या फिर 58 59 मिनट्स का होने वाला है, है ना। लेकिन कंटेंट ऐसा ही रहेगा कि 40 मिनट और 20 मिनट में बटा हुआ रहेगा लगभग लगभग। तो एक तो प्रत्येक लेक्चर में आपको थ्योरी, इलस्ट्रेशन और साथ के साथ क्वेश्चंस मिल रहे हैं, और जब पूरा का पूरा आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा तो उस केस में हम आपको क्या देंगे बेटा, शीट देंगे। और शीट किस में मिलेगी, हिंदी में मिलेगी। जिस हिंदी की शीट में आपको क्या मिलने वाला है, जो भी अच्छा मटेरियल जो होता है ऑफलाइन क्लासेस में जो अच्छा मटेरियल होता है वो मिलेगा। साथ के साथ जो भी अच्छी किताबें मार्केट में मौजूद है, JEE mains और एडवांस से रिलेटेड 40-50 किताबें आती हैं किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड, तो उन सब में से निचोड़ करके हमने शीट बनाई हुई है हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए, तो आपको उस शीट को मिलेगी। उस शीट में क्या रहेगा बेटा, जैसे एक्सरसाइज 1 रहेगी, एक्सरसाइज 2 रहेगी और एक्सरसाइज 3 रहेगी। इसमें सभी प्रकार का कंटेंट रहेगा, यानी कि एक चॉइस वाला क्वेश्चन भी रहेगा जिसमें सिंगल करेक्ट वाले रहेंगे, एक्सरसाइज 2 में मल्टीपल करेक्ट और मैच the column और कॉम्प्रिहेंशन वाले सवाल रहेंगे, और एक्सरसाइज 3 में क्या रहने वाला है बेटा, प्रीवियस ईयर यानी कि पिछले सालों में आए हुए सवाल रहेंगे। ठीक है, तो आपको बिल्कुल भी ऐसा फील नहीं होगा कि मैं मतलब ऑफलाइन क्लासरूम में नहीं पढ़ रहा, बिल्कुल वैसा का वैसा ही आपको फील होने वाला है। और दूसरी बात क्या है, 2021 में जो जेईई मेन का पेपर होने वाला है उसके लिए टाइमिंग बहुत कम है, समय बहुत कम है। तो हमने जो हमारा कोर्स डिज़ाइन किया है, जो हम हमारा मोटो लेके चल रहे हैं, वो इस तरह से लेके चल रहे हैं कि हम उस टाइम के भीतर आपको मैक्सिमम कंटेंट, अधिकतम कंटेंट हिंदी माध्यम में दे पाएँ। और मेरी गारंटी है आपको, मैं आपको बोल रहा हूँ कि हिंदी माध्यम में इससे बेस्ट कंटेंट आपको कहीं भी नहीं मिलने वाला, बेस्ट से बेस्ट निकाल के देने वाले हिंदी में। हिंदी की बात कर रहा हूँ, इंग्लिश में तो चल ही रहा है। ईटूज को कोई प्रूफ करने की जरूरत नहीं है, आप रिजल्ट भी चेक कर सकते हो etoosindia की वेबसाइट पे जाकर कि हम लोग आ, हर साल अच्छे से अच्छा रिजल्ट दे ही रहे हैं। हिंदी माध्यम के लिए हमने पहली बार स्टार्ट किया है, तो हम लोगों ने पूरा दिमाग लगा के, जैसे इंग्लिश मीडियम में हम लोगों ने पूरा आ, अच्छे खासे तरीके से कर रखा है, हिंदी माध्यम के लिए भी हम अच्छे खासे तरीके से लेके आए हैं आपके लिए। बस ये चीज़ ध्यान में रखें, आपको किस तरह से कंटेंट मिलने वाला है, मेहनत आपको हमारे साथ करनी पड़ेगी, इस चीज़ का आपको खास तौर पर ध्यान रखना पड़ेगा। ट्वेल्थ क्लास के बच्चों के लिए, जैसे मान लो अगर मैं ट्वेल्थ क्लास में कार्बनिक रसायन में बात करूं तो हेलोजन एंड इट्स डेरिवेटिव, यानी कि हेलोजन और उसके व्युत्पन्न यौगिक अल्कोहल, फिनॉल, ईथर और कार्बोनिल यौगिक होते हैं। कार्बोनिल यौगिक के अलावा अगर मैं बात करूं बायोमोलिक्यूल वाला चैप्टर, बहुलक वाला chapter, chemistry in everyday life वाला चैप्टर, प्रत्येक लेक्चर, प्रत्येक चैप्टर को आपको पढ़ाया जाएगा। पूरी एनसीईआरटी से लेकर एडवांस लेवल तक आपको पढ़ाया जाएगा।
ऐसा कुछ नहीं छोड़ूंगा, एनसीईआरटी से लेकर एडवांस लेवल तक पढ़ाऊंगा और साथ के साथ प्रत्येक लेक्चर में उससे रिलेटेड क्वेश्चंस और एंड में शीट का डिस्कशन भी कराऊंगा। शीट पहले आपको खुद को ट्राई करनी है और फिर उसका डिस्कशन लेक्चर देख लेना है। बात समझ में आती है? तो कुल मिला के बात यही है कि हिंदी माध्यम में आपके लिए बेस्ट से बेस्ट कंटेंट लेके आए हैं। अब ईयर लॉन्ग कोर्स, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, कहीं इधर उधर माथा मारने की ज़रूरत नहीं है, अपनी सीधी भाषा में बोलूँ तो, ठीक है। आपको सारा का सारा बेस्ट से बेस्ट यहाँ पे मिल जाएगा, आपको कोई इधर उधर की किताबें लगाने की ज़रूरत नहीं है, सारे की सारी चीज़ें इससे हो जाएगी आपकी। आप बस लेक्चर देखो, नोट्स बनाओ, नोट्स को खंगालो, नोट्स दोबारा दोबारा रिवाइज करते रहो, बस यही आपको करना है और लेक्चर देखते रहो, ठीक है। और बाकी जानकारी के लिए आप etoosindia की वेबसाइट पे जा सकते हो और सपोर्ट टीम से बात कर सकते हो। बस ट्वेल्थ क्लास के लिए था ये, इलेवेंथ के लिए भी आप देख सकते हो, ठीक है। Thank you so much.